Hello friends, मेरे चैनल Fashion study में आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज नाप से रिलेटेड कुछ MCQ क्वेश्चन। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, मीट्रिक प्रणाली के अनुसार कपड़ा नापने के लिए किसका प्रयोग करेंगे? देखिए ध्यान रखिएगा आप लोग, यहाँ पे मीट्रिक प्रणाली के अनुसार पूछा गया है। ऑप्शन ए है मीटर, ऑप्शन बी है गज, ऑप्शन सी है इंच टेप, ऑप्शन डी है स्केल। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए मीटर। मीट्रिक प्रणाली के अनुसार कपड़ा नापने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं? मीटर का प्रयोग करते हैं, इसीलिए option A is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड है, कौन सी मेजरिंग तकनीक के द्वारा एक ही बार में तीन नाप आते हैं? ऑप्शन ए है छाती नाप द्वारा, ऑप्शन बी है प्रत्यक्ष नाप द्वारा, ऑप्शन सी है इंच टेप द्वारा, ऑप्शन डी है मीटर द्वारा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी प्रत्यक्ष नाप द्वारा। प्रत्यक्ष नाप द्वारा एक ही बार में तीन नाप आते हैं। और देखिए ये, ये भी ध्यान रखिएगा आप लोग, ये किससे लिया जाता है? ये सीपीजी मेजरिंग टेप के द्वारा एक ही बार में क्या किया जाता है? तीन नापे लिया जाता है। ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा आप लोग। तो यहाँ क्वेश्चन है, कौन सी मेजरिंग तकनीक के द्वारा एक ही बार में तीन नाप आते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी प्रत्यक्ष नाप द्वारा। देखते हैं next question. Question number third है, लोअर बॉडी गारमेंट के नापों को क्रमानुसार ठीक करें ऊपर से नीचे की तरफ। देखिए इसमें लोअर बॉडी गारमेंट के जो है नापों को हमको क्रमानुसार ठीक करना है ऊपर से नीचे की तरफ। देखिए ऊपर देखेंगे हम लोग कि ऊपर पहले क्या आएगा, फिर उससे नीचे, फिर उससे नीचे, फिर उससे नीचे, इस अनुसार हम लोग इसको सही करेंगे। ऑप्शन ए है घुटना, ऑप्शन बी है कमर, ऑप्शन सी है, है हिप, ऑप्शन डी है मोहरी। तो इसका करेक्ट आंसर है, देखिए ध्यान दीजिएगा आप लोग, पहले हम लोग क्या लेते हैं, पहले हम लोग कमर लेते हैं, means option B. Option B हमारा पहले आएगा, फिर इसके बाद में कमर के बाद में क्या आता है, आप लोग ध्यान दीजिएगा इसमें दिया है ऊपर से नीचे की ओर, फिर कमर के बाद में क्या आएगा, हिप आएगा, मीन्स ऑप्शन सी आएगा। फिर इसके बाद में क्या आता है, हिप के बाद में क्या आता है, हिप के बाद में घुटना आता है, मतलब ऑप्शन ए। फिर घुटने के बाद में क्या आता है, घुटने के बाद में हमारा क्या आता है, उससे नीचे हम नीचे की तरफ जब हम चलेंगे तो हमारा मोहड़ी आएगा, मीन्स ऑप्शन डी। तो फिर इसका आंसर क्या हुआ, बी सी ए डी। इस अनुसार हम क्रमानुसार इनको क्या करेंगे, व्यवस्थित करेंगे, हम लगाएंगे तो ये ऊपर से नीचे की तरफ जाएगा। ठीक है, अब देखते हैं next question. Question number four है, अपर बॉडी गारमेंट के नापों को ऊपर से नीचे की तरफ क्रम ठीक करें। देखिए इसमें अभी पिछले क्वेश्चन में हमने क्या किया था, लोअर बॉडी गारमेंट किया था क्रमानुसार। अब हम इस क्वेश्चन में क्या करें, अपर बॉडी गारमेंट को करें कि नापों को ऊपर से नीचे की तरफ क्रम ठीक करें। ऑप्शन ए है कमर, ऑप्शन बी है हिप, ऑप्शन सी है तीरा, ऑप्शन डी है छाती। तो देखिए अब हम इसको करते हैं। देखिए सबसे पहले हमको जब अपर बॉडी गारमेंट है, ध्यान रखिएगा, सबसे पहले हमारा आएगा तीरा, मीन्स ऑप्शन सी।
फिर इसके बाद में दूसरे नंबर पर आएगा छाती, मीन्स ऑप्शन डी। फिर छाती के बाद में क्या आएगा हमारा, छाती के बाद में आएगा हमारा कमर, मीन्स ऑप्शन ए। फिर कमर के बाद में हम जब नीचे की तरफ चलेंगे तो हमारा क्या आएगा, हमारा हिप आएगा, मीन्स ऑप्शन बी। तो हमारा क्रम क्या बैठा, हमारा क्रम बैठा सी डी ए बी, ये क्रम हमारा बैठ गया। ठीक है, अब देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन अपना। क्वेश्चन नंबर फाइव है, लंबाई के नापों का क्रम ठीक से बनाएं। देखिए इसमें लंबाई के नापों का पूछा गया है, पिछले क्वेश्चनों में पूछा गया था लोअर बॉडी गारमेंट के नाप का, अपर बॉडी गारमेंट के नाप का, यहाँ लंबाई के नापों का क्रम ठीक से बनाएं। ये पूछा गया है कि इसमें लंबाई के नापों को क्रम से लगाना है हमको। ऑप्शन ए है बाजू की लंबाई, ऑप्शन बी है कंधे से कमर, ऑप्शन सी है पूरी लंबाई, ऑप्शन डी है बाजू आधा तीरा सहित। तो देखिए इसको भी हम लोग क्रम बैठाते हैं। देखिए पहले नंबर पर आएगा हमारा कंधे से कमर, मीन्स ऑप्शन बी। फिर इसके बाद में हमारा क्या आता है, पूरी लंबाई, मीन्स ऑप्शन सी। फिर इसके बाद में क्या आएगा, पूरी लंबाई लेने के बाद में फिर आएगा बाजू आधा तीरा सहित, मीन्स ऑप्शन डी, तीसरे नंबर पर आ रहा हमारा। फिर इसके बाद क्या आ रहा है, फिर आ रहा बाजू की लंबाई, मीन्स ऑप्शन ए, ये हमारा चौथी नंबर पर आ रहा। तो इसका सीक्वेंस क्या बैठा हमारा, इसका सीक्वेंस बैठा बी सी डी ए। हम लोग इस सीक्वेंस से, इस क्रम से इसको क्या कर रहे हैं, बैठा रहे हैं लंबाई के नापों का क्रम। ठीक है, देखते हैं अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन अपना। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, स्केल का अभिप्राय निम्नानुसार बताएं। स्केल का अभिप्राय पूछा गया इसमें। ऑप्शन ए है बड़े नाप को घटाना, ऑप्शन बी है छोटे नाप को बढ़ाना, ऑप्शन सी है नाप को बार बार नापना, ऑप्शन डी है ए तथा बी दोनों। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, ए तथा बी दोनों। बड़े नाप को घटाना, छोटे नाप को बढ़ाना, दोनों का दोनों अभिप्राय होता है स्केल से, दोनों का दोनों अर्थ होता है, इसीलिए ऑप्शन ए तथा बी दोनों। Option D is the correct answer. देखते हैं next question. Question number seven है, शरीर के अंगों के नाप को कितने भागों में बांटा जा सकता है। देखिए इसमें शरीर के अंगों के नापों को पूछा गया है कि कितने भागों में बांटा जा सकता है। ऑप्शन ए है तीन भाग, ऑप्शन बी है दो भाग, ऑप्शन सी है चार भाग, ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए तीन भाग। शरीर के अंगों के नाप को तीन भागों में बांटा जा सकता है, इसीलिए option A is the correct answer. Friends, अगर आप लोगों की इसकी डिटेल पढ़नी होगी तो मेरे द्वारा चलाई गई ऑनलाइन क्लासेस को आप लोग दिए गए संपर्क नंबर पे संपर्क करके ऑनलाइन क्लासेस को ज्वाइन करके पूरी की पूरी थ्योरी आप लोग डिटेल में पढ़ सकते हैं। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग अपना।
हमारा क्वेश्चन नंबर एट है, स्मोकिंग में कौन सा स्टिच प्रयोग नहीं होता है? देखिए बहुत ध्यान दीजिएगा आप लोग, स्मोकिंग में कौन सा स्टिच प्रयोग नहीं होता है? देखिए नहीं होता है इसमें दिया गया, और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एंट्रेंस एग्जाम वालों के लिए भी, ITI वालों के लिए भी, CTS के लिए भी, CITS के लिए भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है। स्मोकिंग में कौन सा स्टिच प्रयोग नहीं होता है? ऑप्शन ए है केबल, ऑप्शन बी है चाइना, ऑप्शन सी है बेब, ऑप्शन डी है फ्रेंच। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी फ्रेंच। स्मोकिंग में कौन सा स्टिच प्रयोग नहीं होता है? फ्रेंच स्टिच प्रयोग नहीं होता है, इसीलिए option D is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर नाइन है, गिदरी का नाप लेने वाले उपकरण का नाम बताएं। देखिए इसमें गिदरी का नाप लेने वाले उपकरण का पूछा गया है। ऑप्शन ए है इंच टेप, ऑप्शन बी है एल स्केल, ऑप्शन सी है गिदरी मापक, ऑप्शन डी है मीटर। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी गिदरी मापक। गिदरी का नाप लेने वाले उपकरण का नाम गिदरी मापक है, इसीलिए option C is the correct answer. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग अपना। क्वेश्चन नंबर टेन है, नाप लेते समय असावधानी रखने से क्या हानि हो सकती है? ऑप्शन ए है नाप भूल सकते हैं, ऑप्शन बी है नाप गलत हो सकते हैं, ऑप्शन सी है किसी का कपड़ा भी गलत बन सकता है, ऑप्शन डी है उक्त में से कोई भी नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए नाप भूल सकते हैं। नाप लेते समय अगर हम लोग असावधानी रखेंगे, नहीं ध्यान देंगे, तो इससे क्या होगा, हम नाप भूल सकते हैं, इसीलिए option A is the correct answer. तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। इससे आगे के क्वेश्चन मैं अपना नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगी। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.